हाय फ्रेंड्स, मैं हूं कृतिका और आप सबका अपने YouTube channel cooking with Krutika में स्वागत है। तो आज हम लोग Cabbage Manchurian यानी कि पत्ता गोभी के मंचूरियन बनाएंगे। तो सबसे पहले इसके लिए लगने वाले इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप ग्राइंड किया हुआ कैबेज लिया है। तो मसालों में मैंने लिया है हाफ चम्मच गरम मसाला पाउडर, हाफ चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, हाफ चम्मच नमक लिया है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज्यादा ऐड कर सकते हो। और हाफ चम्मच रेड चिली पाउडर लिया है, तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है, तीन चम्मच मैदा लिया है, एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है और एक चम्मच कॉर्नफ्लावर में मैंने तीन से चार चम्मच पानी ऐड करके उसकी प्यूरी बना ली है। थोड़ा सा रेड फूड कलर लिया है जिसको मैंने एक चम्मच पानी में मिक्स कर लिया है। ये ऑप्शनल है, ये मैंने कलर के लिए लिया है। थोड़े से ग्रीन ऑनियन के पत्ते लिए है और एक छोटा सा ऑनियन लिया है जिसको मैंने छोटे पीसेस में काट लिया है। सात आठ लहसुन की कलियां ली है जिसको मैंने छोटे पीसेस में काट लिया है और तीन हरी मिर्च ली है जिसको मैंने लॉन्ग शेप में काट लिया है। और सॉस में मैंने लिया है दो चम्मच रेड चिली सॉस, दो चम्मच टोमेटो सॉस, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस, एक चम्मच सोया सॉस लिया है और एक चम्मच विनेगर लिया है। तीन चम्मच ऑयल लिया है, ये ऑयल मैंने मंचूरियन बनाने के लिए लिया है। और हाफ कप वाटर लिया है और फ्राई करने के लिए ऑयल लिया है। तो अभी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने बाउल में ग्राइंड किया हुआ कैबेज लिया है। अभी इसमें एक एक करके मसाले ऐड कर देते हैं। हाफ चम्मच रेड चिली पाउडर ऐड कर देते हैं, हाफ चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर देते हैं, एक चौथाई चम्मच नमक ऐड कर देते हैं और एक चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर देते हैं। एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देते हैं और सभी मसाले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड कर देते हैं और तीन चम्मच मैदा ऐड कर देते हैं और मिक्स कर लेते हैं। अभी इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर देते हैं। इसको हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि मंचूरियन अच्छे बने। तो इसको दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी इसको राउंड में बॉल्स बना लेते हैं। इसके इस तरह से राउंड में बॉल्स बना लेने हैं। तो हम लोग सभी बॉल्स बना लेते हैं। ये मंचूरियन बॉल आप अपने हिसाब से छोटे बड़े कैसे भी बना सकते हो। तो यहाँ पे सभी कैबेज के मैंने बॉल्स बना लिए हैं। अभी इसको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्राई करने के लिए तेल गरम कर लिया है। अभी इसमें एक एक करके कैबेज के बॉल्स ऐड कर देते हैं। ऐड करते टाइम गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है।
तो यहाँ पे सभी कैबेज बॉल्स मैंने ऐड कर लिए हैं। अभी इसको मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करते टाइम इसको बीच बीच में स्टर करते रहना है। तो यहाँ पे लगभग चार मिनट हो चुके हैं। गैस की फ्लेम को हाई कर देते हैं और एक से दो मिनट तक फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने हाई फ्लेम पे इसको एक से दो मिनट तक फ्राई कर लिया है। अभी गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सभी फ्राई किए हुए कैबेज बॉल्स प्लेट में निकाल लिए हैं। अभी मंचूरियन बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने मंचूरियन बनाने के लिए पैन गरम कर लिया है। अभी इसमें तीन चम्मच ऑयल ऐड कर देते हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देना है। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देते हैं और इसमें कटे हुए लहसुन और हरी मिर्च ऐड कर देते हैं और मिक्स कर लेते हैं। अभी इसमें कटे हुए ऑनियन ऐड कर देते हैं और थोड़े से ग्रीन ऑनियन के पत्ते ऐड कर देते हैं और मिक्स कर लेते हैं। अभी इसको मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक बीच बीच में स्टर करते हुए फ्राई कर लेते हैं। तो ऑनियन को मैंने तीन मिनट तक फ्राई कर लिया है। अभी इसमें एक एक करके सॉस ऐड कर लेते हैं। दो चम्मच जितना टोमेटो सॉस ऐड कर देते हैं, दो चम्मच रेड चिली सॉस ऐड कर देते हैं, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस ऐड कर देते हैं, एक चम्मच सोया सॉस ऐड कर देते हैं और एक चम्मच विनेगर ऐड कर देते हैं और सभी सॉस अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी इसमें हाफ कप वाटर ऐड कर देते हैं और मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को हाई कर देते हैं और हाई फ्लेम पे उबाल आने तक कुक कर लेते हैं। तो यहाँ पे उबाल आ चुका है। अभी इसमें एक चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर देते हैं और एक चौथाई चम्मच नमक ऐड कर देते हैं और मिक्स कर लेते हैं। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी इसमें जो कॉर्नफ्लावर की प्यूरी बनाई थी वो ऐड कर लेते हैं और मिक्स कर लेते हैं। अभी इसमें फ्राई किए हुए कैबेज के बॉल्स ऐड कर देते हैं और मिक्स कर लेते हैं। थोड़े से ग्रीन ऑनियन के पत्ते ऐड कर देते हैं और मिक्स कर लेते हैं।
तो ये Cabbage Manchurian बनके रेडी है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसको प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे Cabbage Manchurian मैंने प्लेट में सर्व कर लिया है। तो ये रेसिपी बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स लगे हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो अगर आपको और भी चाइनीज की रेसिपी चाहिए तो ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक करके आप वो रेसिपी देख सकते हो। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोज आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you.